हे गाइस कैसे हैं आप लोग? मैं पूजा गुप्ता अगेन आप लोग का वेलकम करती हूँ अपने YouTube channel style of Stree में। सो, आज का हम लोग का जो प्लान है वो है कार्तिक मेला का और उसके लिए हम लोग अभी निकल रहे हैं। सो गाइस ये पीछे देख रहे हैं आप मेट्रो जा रही है और हम लोग पहुँच गए हैं कार्तिक मेला में। इधर अभी पार्किंग में है और चलिए मेले मेला दिखाते हैं आपको। पीछे देख रहे हैं झूला वगैरह नहीं दिख ये पीछे झूला वगैरह देख रहे हैं। चलिए अंदर चलते हैं और अच्छे से देखते हैं और इन्जॉय करते हैं मेला को। आप भी करिए, हम भी करते हैं।
तो यहाँ पे हम लोगों ने जैसे ही मेले में इंटर किया, इतनी सारी भीड़ देख के पहले तो हम लोग डर गए कि ओ माय गॉड, ये मतलब कि इससे पहले जब हम लोग हस्तशिल्प कला गए थे तो वहाँ पे इतनी तो भीड़ थी ही नहीं जितनी यहाँ हम लोगों ने देखी। बट फिर भी हम लोगों ने मास्क और सैनिटाइज़र लेके गए थे और अपने अकॉर्डिंग दो गज की दूरी का ध्यान रख रहे थे कि जिससे कि हम लोग कुछ नहीं तो थोड़ी बहुत हेल्प कर सके अपनी। तो फिर उसके बाद हम लोगों ने कहा, चलो जो भी चीज़ें देखनी है तो उसको देखा जाए। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा हर माल पाँच रुपये यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं, कोई भी आप लेंगे वो पाँच रुपये में मिलेगा। सो ये तो बहुत समय पहले जब हम लोग छोटे छोटे थे तो दादी के साथ जाते थे तो ये सारी चीज़ें देखते थे। और यहाँ देख रहे हैं आप तीस रुपये हर माल। फिर यहाँ पर हम लोग आए और दीदी को ये खटिया बहुत अच्छी लग रही थी, इवन मुझे भी बहुत अच्छी लगी और बहुत महँगी भी नहीं थी। इवन ये छोटी वाली जो थी वो अस्सी की, ये एक सौ बीस की और खैर बड़े वाले खटिए का दाम हम लोगों ने नहीं पूछा। फिर उसके बाद यहाँ पे हम लोगों ने कढ़ाई ली ये लोहे की, तो ये तीन सौ रुपये का था, लेकिन खैर मैं हम लोगों ने ये नहीं ली उसके बगल वो जो रखा हुआ है लोहे का वो हम लोगों ने ली। तो यहाँ पे ये सारी चूड़ियों की रेंज जो है बहुत सस्ती है, मतलब आपके सोच से भी परे। ये छः पीस जो हैं चूड़ियों की ये चालीस रुपए की, और जो जस्ट उसके बगल में चूड़ियाँ रखी हुई हैं कांच की हैं वो चालीस, वो बीस में चार है और इधर चालीस में छः है। और फिर हम लोग आगे बढ़े, देखा हर माल दस रुपये भी है, तो सोचा चलो यहाँ देख लेते हैं। तो फिर हम लोगों ने थोड़ा बहुत इधर उधर से देखा, ये देखिए हम लोग को स्पेस मिला, फिर हम लोग यहाँ आए। हर माल दस रुपये से भी कुछ छोटी मोटी चीज़ें जैसे क्लच, रबड़, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने ख़रीदी। उसके बाद आ, मतलब इतनी सारी चीज़ें थी ना कि आप मतलब कंफ्यूज हो जाएंगे गाइस कि हमें ख़रीदना क्या है और क्या नहीं। ये देखिए भैया ने दिया, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने ख़रीदी, छोटी छोटी चीज़ें। फिर उसके बाद हम लोग आए यहाँ पे, देखा ज्वेलरी शॉप पे, तो ओ माय गॉड पचास रुपये साठ रुपये ऐसी चीज़ें थी। और फिर उसके बाद ये क्रॉकरी की दुकान, ओ माय गॉड, वहाँ पे पूरी जगह अगर हम लोग देखें तो सबसे ज़्यादा क्रॉकरी की ही दुकान थी। और ये सारी इतनी सस्ती, इतनी सस्ती सस्ती थी कि मतलब क्या बताऊँ। फिर यहाँ होम डेकोर का सामान है और ये भी बहुत सस्ती थी। इवन मैंने कुछ चीज़ें पूछी भी थी होम डेकोर के लिए, तो दो सौ, ढाई सौ और एक सौ बीस, ये देख रहे हैं, ये लैंप, ये मुझे ढाई सौ में मिला। और बहुत सारी चीज़ें थी गाइस, मैं क्या क्या बताऊँ आपको। फिर यहाँ क्रॉकरी पे फिर हम लोग वापस आए और यहाँ पे फिर से हम लोगों ने सोचा कुछ चीज़ें तो ख़रीदनी बनती है जब इतनी सस्ती है तो। और फिर यहाँ स्टील चालीस रुपये हर माल मतलब कोई भी स्टील का सामान लोगे आप चालीस रुपये का पड़ेगा। और फिर यहाँ पे हम लोग आए तो थोड़ा कॉस्मेटिक का देखा और उस
उसके बाद हम लोग खाने के स्टॉल पे गए। गाइस यहाँ पे सारी सारा कुछ मीठा ही मिल रहा था। मीठा हलवा, मीठी टिक्की और खाजे। तो मीठा तो मेरे बस का होता ही नहीं कि मैं मीठा बहुत कुछ खा सकूँ। और ये देख रहे गाइस यहाँ ठेकुआ भी मिल रहा था जो कि यहाँ हम लोग के यहाँ छठ में बनता है। तो बहुत सारी चीज़ें थी।
तो हम लोगों ने एक बार शॉपिंग कर ली, गए कार की डिग्गी में सारा सामान रख के फिर से निकल चुके हैं शॉपिंग के लिए।
थैला लेकर।
हाँ, वो भी ये देखिए थैला लेकर। तो अब देखते हैं इसमें क्या क्या भरते हैं हम लोग, क्योंकि सामान इतने सस्ते और अच्छे हैं कि हम लोग अपने आप पर कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे हैं, खुद को रोक ही नहीं पा रहे हैं।
रोक नहीं पा रहे।
तो चलिए देखते हैं अब क्या क्या लेना है हम लोगों को, और वीडियोस तो बन ही नहीं पा रहा है,
पॉसिबल ही नहीं है, ऐसा मन कर रहा है ये भी ले लो ये भी ले लो, वीडियो अभी रहने देते हैं।
<laughs> पाएँगे, इसलिए हम लोग के लिए वीडियोस भी ज़रूरी है। तो हम लोग वीडियो भी बना रहे हैं ताकि आप लोग यहाँ पर एक बार आ सकें। हम लोग आ गए हैं झूला सेक्शन में, और जैसा कि दीदी और अनिका, दीदी और अनिका दोनों को ही झूला पसंद है, तो वो लोग गए झूला झूलने के लिए। और मुझे ये वाला झूला देख रहे हैं जो आप पीछे, ये वाला मुझे बहुत डर लगता है, इसलिए मैं नहीं गई हूँ। तो हम लोग वेट कर रहे हैं कि वो लोग झूला झूल के आएंगे, फिर इसके बाद हम लोग सामान लेंगे और घर के लिए निकलेंगे।
तो यहाँ पर मेरे साथ अनिका और दीदी थे नहीं, तो मैंने सोचा क्या करूँ। तो मैंने देखा छोटे-छोटे बच्चे जो है अपना झूले का आनंद ले रहे थे, तो मैं उन सारे बच्चों को देख रही थी कि यहाँ पर कितने सारे गेम थे जो खेलने को था, बट मेरे को बहुत नहीं जो है इंटरेस्ट है। सो कोई नहीं, मैं इंजॉय कर रही थी बच्चों को देख देख कर, और बच्चे बहुत खुश हो रहे थे। खासकर ये जो बोटिंग वाला था उसमें तो पूछो मत। <laughs> ये देखिए बाबा को। <laughs>
तो अभी हम लोग आ गए हैं नीलकंठ में। वहाँ पे बहुत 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 ज़्यादा मतलब इतनी ज़्यादा भीड़ हो रही थी कि फिर हम लोगों ने सोचा कि अब निकलते हैं वहाँ से। तो वहाँ से निकलने के बाद अभी हम लोगों को लग गई है भूख, तो नीलकंठ आए हैं और यहाँ पे बैठे हुए हैं, तो कुछ ऑर्डर करते हैं, तो फिर यहाँ से खा के निकलते हैं हम लोग।